Hi everyone, a very good evening to all of you. So आप सब में से किस किस ने IFSCA का एग्जाम फॉर्म अभी तक नहीं भरा है? तो एक बार आप सबको रिमाइंड करवा दूं कि भाई 15 मार्च हमारी लास्ट डेट है फॉर्म फिल की। तो अगर अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो जल्दी से भर दो, सिर्फ 2 दिन बचे हैं आपके पास एग्जाम फॉर्म भरने के लिए। I know आप में से कई सारे स्टूडेंट्स के माइंड में तो आ रहा होगा क्या ये फॉर्म भरना हमारे लिए वर्थ है भी या नहीं है। देखो ये क्वेश्चन क्यों आ रहा होगा, क्योंकि आपका माइंड कह रहा होगा कि यार 20 तो पोस्ट है, भरेंगे तो क्या हमारे नंबर आएगा भी या नहीं आएगा, राइट। या रीजन हो सकता है कि आप सब में से सिर्फ कुछ लोगों ने ही पहले IFSCA का नाम सुना हो, और मैं श्योर हूं कि आप में से एक दो ही होंगे जिन्होंने IFSCA का नाम इस फॉर्म आने से पहले सुना होगा। बाकी आप सबको तो IFSCA के बारे में माइट भी पता भी ना हो। तो अब आपको पता ही नहीं कि IFSCA क्या हो रहा है, इसलिए एक अंदर से किक नहीं आ रही है एग्जाम देने की, राइट। हो सकता है। तो यही सारे डाउट्स मैं अभी आपके क्लियर कर देता हूं पहले तो, फिर जानेंगे क्या फॉर्म भरना वर्थ है भी या नहीं है। पहली चीज तो IFSCA है क्या? ये एक international financial service regulatory authority है। याद रखना ये रेगुलेटरी बॉडी है। जैसे हमारी RBI होती है, सेबी होती है, वैसे ही IFSCA भी है। बस फर्क क्या है, जो हमारा इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर्स होते हैं, मतलब जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स होते हैं जो इंडिया में गवर्नमेंट ने बनाए हैं, उसके अंदर फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को रेगुलेट कौन करता है? वो करता है IFSCA। मतलब RBI, SEBI, NABARD या जो भी फाइनेंशियल प्रोडक्ट सर्विस, PFRDA, इन सबके फंक्शंस IFSCA के अंदर, मतलब उस जोन के अंदर IFSCA करेगा। तो ये रेगुलेटरी बॉडी है, ये नहीं कि भाई कल को बंद हो जाएगी या परसों को बंद हो जाएगी या इसे प्राइवेटाइज कर दिया जाएगा, जो कई सारे स्टूडेंट्स के माइंड में भी क्वेश्चन आ रहा था और कमेंट बॉक्स में मेंशन कर रहे थे। इसका आने वाले टाइम में होराइजन जो है वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। रीजन बीइंग गवर्नमेंट अलग अलग IFSC खोलेगी, अलग अलग special economic zone setup करेगी एज IFSC, तो वहां पे रेगुलेट करने के लिए इनके अलग अलग ऑफिसेज होंगे। I know अभी सिर्फ एक गुजरात में है, लेकिन चांसेस है फ्यूचर में और भी स्टेट्स में IFSCA के सेंटर्स या ऑफिसेज हों।
तो आपको वो तो डरना नहीं है बिल्कुल भी, IFSCA है क्या कल को बंद हो जाएगी। अब I know कई सारे स्टूडेंट्स ये कह रहे होंगे, सोच रहे होंगे यार 2000 पोस्ट है क्यों भरूं, राइट। इसके लिए मैंने लास्ट टाइम भी आपको एक एग्जांपल दिया था और अब दोबारा एक ही एग्जांपल दूंगा, आपको शो भी कर देता हूं। नाम है गुलशन कुमार। अब इस स्टूडेंट से मैं खुद बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड हूं। रीजन बीइंग गुलशन कुमार त्यागी हमारा जो है, सॉरी गुलशन त्यागी, ये हमारा नाबार्ड में सिलेक्टेड है। और जब ये इंटरव्यू देने आए थे तो मैं खुद शौक था। इनकी जो जॉब थी वो थी कुछ लैंड डेवलपमेंट से रिलेटेड, मेरे को जितना याद आ रहा है जो पोस्ट थी वो थी लैंड डेवलपमेंट से रिलेटेड। एंड you know कितनी पोस्ट निकली थी? सिर्फ 2 पोस्ट निकली थी। अगर इस स्टूडेंट ने उस टाइम ये सोचा होता कि अगर 2 पोस्ट है मेरा तो कुछ नहीं होगा, तो शायद ये अभी नाबार्ड में होता ही ना। तो अगर आप ये सोच के फॉर्म नहीं भर रहे या प्रिपरेशन नहीं कर रहे कि भाई 20 सीट्स है हमारा नंबर कहां आएगा, तो बेवकूफी कर रहे हो, राइट। अब क्वेश्चन आता है कि सर वर्थ है या नहीं है फॉर्म भरना। तो इसके लिए हम दोनों प्रॉन्स एंड कॉन्स देख लेते हैं कि फॉर्म भरने के क्या एडवांटेजेस हैं, मतलब क्यों फॉर्म भरना चाहिए और क्या डिसएडवांटेजेस हैं, वो एक बार के लिए डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो फिर आप एक बेटर डिसीजन ले पाओगे कि आपको फॉर्म भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए। सबसे पहली बात एडवांटेजेस के कर लूं कि क्या एडवांटेजेस है अगर आप फॉर्म भर रहे हो तो। सबसे पहली चीज, और स्टार्टिंग से ही बोलता आया हूं मैं, सिलेबस। अगर हमने सिलेबस देखा IFSCA का, तो मैक्सिमम सिलेबस हमारा मैच हो रहा है आरबीआई और सेबी से। तो अगर आप IFSCA भर भी रहे हो तो आपको कुछ ज्यादा एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी, प्लस एज अ रिवीजन हो जाएगी आपकी आरबीआई और सेबी की। अब इसमें भी आप में से कुछ स्टूडेंट्स किंतु परंतु कर रहे होते हैं, तो मेरे को तो समझ नहीं आती किंतु परंतु क्यों कर रहे हो। अगर मैं सिलेबस खोलूं, क्वांट रीजनिंग इंग्लिश आता नहीं आता आरबीआई सेबी में, पेपर 1 देते नहीं सेबी का देते, बिल्कुल सेम पैटर्न है, राइट। अगर पेपर 2 की बात करूं तो सबसे पहले पेपर 2 की बात करूं, ये फेज 1 का पेपर 2 है, जो general knowledge, current events of national and international importance, RBI में आता नहीं आता। Economic and social development ESI आता नहीं आता आरबीआई में, आता है ना। ये sustainable development, poverty, inclusion, demographics, ये सारे हमारे ईएसआई का पार्ट होता है आरबीआई के, राइट। अगर आगे बात करूं कॉमर्स अकाउंटेंसी, अब ये सेबी में आता नहीं आता, आरबीआई में नहीं आता लेकिन सेबी में तो आता है। फिर मैनेजमेंट फाइनेंस आरबीआई सेबी दोनों में आता है। फिर आगे बात करूं कॉस्टिंग, कॉस्टिंग हमारा सेबी में आता है। फिर Indian economy, global economy, 5 year plans और गवर्नमेंट स्कीम्स आरबीआई में आती है नहीं आती। तो आप देख पा रहे हो कि मैक्सिमम पोर्शन हमारा आरबीआई में आता है और बहुत सारा पोर्शन सेबी में भी आता है।
फिर अगर मैं फेज 2 की भी बात कर लूं, फेज 2 की भी बात कर लूं, भाई इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव की आपकी प्रैक्टिस होगी नहीं होगी? चाहिए नहीं चाहिए हमें आरबीआई और सेबी में? चाहिए, एब्सोल्युटली चाहिए। अगर पेपर 2 की बात करूं, आईएफएससी एक्ट नहीं आता मैं मानता हूं, union budget economic survey RBI में आता नहीं आता, बैंकिंग कैपिटल मार्केट हमारा आरबीआई और सेबी दोनों में आता है। जो नए टॉपिक्स पढ़ने पड़ेंगे वो पढ़ने पड़ेंगे आपको, insurance, pension, bullion, gift city, IFSCA, global financial centres. और ये बहुत छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, इतने बड़े टॉपिक्स नहीं है कि आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। तो इसीलिए मैं स्टूडेंट्स को बोलता हूं कि अगर आप आरबीआई सेबी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये पेपर भर दो, क्या प्रॉब्लम है इसमें, राइट। पहला पॉइंट सिलेबस का। सेकंड बात करूं अगर मैं, अगर आप इसकी प्रिपरेशन करोगे तो जो बाकी स्मॉल एग्जाम्स आ रहे हैं, जो स्मॉल स्मॉल एग्जाम्स होते हैं, आप उन पे भी फोकस कर पाओगे, मतलब उनकी भी अच्छे से हो जाएगी। Let's suppose RBI से भी तो दे ही रहे हो, साथ में कभी पीएफआरडीए दे दिया, जैसे अगर इंश्योरेंस टॉपिक है जो पेपर 2 का है, तो अगर पीएफआरडीए का एग्जाम हो तो उसमें इंश्योरेंस पूछा जाता है। तो कहीं ना कहीं छोटे छोटे एग्जाम्स की भी प्रिपरेशन आपकी हो जाती है जब आप ifsca वगैरह के लिए प्रिपरेशन करोगे, तो आप उनको भी टारगेट कर पाओगे। ऐसे अगर आप छोटे छोटे एग्जाम्स जो हमारे अलोंग आ रहे हैं आरबीआई सभी, उसको छोड़ते रहोगे तो ये नहीं है कि आप वेट करते रहोगे पूरे जिंदगी अपने कि अभी आरबीआई दूंगा, आरबीआई दूंगा, आरबीआई दूंगा। जैसे एक जो एसबीआई वाला एग्जाम पीओ एग्जाम देता है स्टूडेंट, अगर आप में से किसी ने दिया हो तो वो आईबीपीएस पीओ भी दे रहा होता है, क्लर्क भी दे रहा होता है, राइट और रॉन्ग। जो एसएससी वाला बच्चा होता है एफसीआई का एग्जाम भी दे रहा होता है, राइट। एक तो ये एडवांटेज हो गया। फिर तीसरा, अगर हमें डर लगता है, आपको डर लगता है एग्जाम्स देने से, तो वो आपका खत्म हो जाएगा जब आप ऐसे एग्जाम्स दोगे। कई बार क्या होता है स्टूडेंट्स पहले ही सिर्फ आरबीआई को पहले टारगेट कर रहे होते हैं, फिर एग्जाम हॉल में जाके वो नर्वस हो जाते हैं। ये सभी को टारगेट कर रहे होते हैं, एग्जाम हॉल में जाके एंजाइटी आ जाती है उन्हें। तो अगर आप ऐसे एग्जाम्स दोगे, कहीं ना कहीं जो आपके माइंड में एग्जाम्स का फियर है वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगा, राइट। ये तो 100% आप सब भी मेरी बात को एग्री करोगे, है ना। कभी भी बार होता है कि भाई कैसा इंटरफेस होगा एग्जाम का, कैसा एनवायरनमेंट होगा एग्जाम का, वो कहीं ना कहीं आपको हैबिचुअल हो जाएगा अगर आप ऐसे एग्जाम्स दोगे तो, राइट। फिर लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो मतलब हम सबको पता ही है यार, ये गवर्नमेंट जॉब है जिसको हम सब टारगेट कर रहे हैं, और बताने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी अनुज सर आपको बता चुके हैं कि आपकी पोजीशंस रहने वाली हैं, grade A officer assistant manager के लेवल पर होगे, और सैलरी हम सबको पता है कम नहीं है, अनलेस एंड अनटिल आप कहीं गवर्नमेंट सेक्टर में वर्क नहीं कर रहे। तो अगर कॉमर्स से ग्रेजुएट पास आउट हो रहा है, कोई ग्रेजुएट पास आउट हो रहा है, पोस्ट ग्रेजुएट पास आउट हो रहा है, 1.5 लाख सैलरी कम नहीं होती। मैं पर्सनली बता रहा हूं, ग्रेजुएशन के बाद अगर आप टॉप कॉलेजेस से नहीं हो तो ये बिग फोर्स वगैरह भी जो कंपनीज होती है, एमएनसीज भी जो होती हैं, 50-50, 60-60 थाउजेंड के पैकेज है पर मंथ के। तो 1.5 लाख कम मत बोलना अनटिल अनलेस आपकी कोई और गवर्नमेंट जॉब ना हो या आप इससे ज्यादा अर्न नहीं कर रहे हो ग्रेजुएशन के बाद, राइट। तो जो एक्सपोजर आपको IFSCA में जाके मिलेगा माइट बी और बाकी जगह पे कम मिलेगा। यहां पे आपकी मैक्सिमम डीलिंग इंटरनेशनल लेवल पे होगी। इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज खुल रही है IFSCA में, अगर आप न्यूज से टच में होगे तो, right. But as a mentor जहां मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपको एडवांटेजेस बताऊं, डिसएडवांटेजेस भी बताऊंगा, डिसएडवांटेजेस भी बताऊंगा। देखो डिसएडवांटेजेस क्या होगा एग्जाम का, क्या होता है? पहली चीज जो बच्चे गलती कर जाते हैं कभी कभार, उनकी मेंटल स्टेबिलिटी। एग्जाम्पल देता हूं, देखो जब एक बच्चा यूपीएससी की तैयारी कर रहा होता है, जिसका डेस्टिनेशन यूपीएससी होता है, जब वो यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहा होता है, वो बीच बीच में कौन से एग्जाम्स देता है? पीसीएस के एग्जाम देता है। बट उसका जो अल्टीमेट गोल होता है वो यूपीएससी होता है, राइट। वो छोटे छोटे पीसीएस, स्टेट पीसीएस वगैरह एग्जाम्स देता रहता है। ऐसे ही आपको क्या करना है, आपका जो मेन गोल है, जो भी आपका मेन एग्जाम है, let's suppose RBI, उस पर फोकस करना है। लेकिन साथ साथ क्या करना है, छोटे मोटे जो एग्जाम्स आ जाते हैं, IFSCA आ गया, इससे पहले PFRDA आया था, ऐसे एग्जाम्स देते रहने हैं। बट डिसएडवांटेज क्या है, कई सारे स्टूडेंट्स के साथ क्या होता है, वो एंग्जाइटी में आ जाते हैं, क्योंकि यहां पे एक डिसीजन लेना होता है कि आपको कब स्विच करना है एक एग्जाम से दूसरे एग्जाम में। उसमें क्या कर जाते हैं स्टूडेंट्स, कंफ्यूज हो जाते हैं, फिर वो घबराने लगते हैं कि यार IFSC की प्रिपरेशन करूं, RBI करूं, सेबी करूं। अगर आपकी वो कंडीशन है तो ये एक डिसएडवांटेज है फॉर्म भरने का। जैसे एक यूपीएससी का स्टूडेंट यूपीएससी पे फोकस करके बाकी पीसीएस देता है, वैसे ही आपको क्या करना है, अपने मेन एग्जाम RBI पे फोकस करके ये छोटे मोटे एग्जाम्स देते रहने, एंग्जाइटी में नहीं आना, घबराहट नहीं करनी। बट हाँ, यहाँ पे एक बेस्ट डिसीजन होना चाहिए आपका कि ये ना हो कि भाई IFSC भर दिया, RBI भर दिया, जब आप स्विच कर रहे हो एग्जाम्स के बीच में तो आप मेंटल प्रेशर फील कर रहे हो, आप में घबराहट हो रही है, तो आप किसी चीज की प्रिपरेशन नहीं कर पा रहे, तो ये एक डिसएडवांटेज हो सकता है आपके साथ।
राइट। फिर दूसरी बात करूं, एक और चीज मैंने बहुत ज्यादा देखी है आप सभी में स्टूडेंट्स में, कि जो मैंने अभी ये पॉइंट मेंशन किया फियर ऑफ एग्जाम्स एंड, वो डिसएडवांटेज भी है। अब ये डिसएडवांटेज कैसे है? अब मैंने कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स देख लिए भाई जो एग्जाम्स पे एग्जाम दिए जा रहे हैं आपकी तरह, जब तक फेल होने का दर्द नहीं होगा ना मन में एग्जाम में, तब तक समझना मत कि आपने प्रिपरेशन करी है। स्टूडेंट्स क्या करते हैं, एक एग्जाम भरा, दूसरा भरा, तीसरा भरा, बस ठीक है पता है आज फेल हुए तो कोई नहीं नेक्स्ट आएगा, कोई नहीं नेक्स्ट आएगा। तो कहीं ना कहीं जो एग्जाम का फियर है वो इतना भी खत्म नहीं होना चाहिए कि हम उसकी प्रिपरेशन ही अच्छे लेवल से ना करें। मेरे साथ भी कई बार ये हुआ है, क्योंकि मेरे को याद है जब मैं अपने 11th 12th में था या ग्रेजुएशन में था, लिटरली सुबह 4 AM उठ के मैंने पढ़ाई करी है और रात को लेट नाइट तक पढ़ाई करी है। बट मैंने अपनी मास्टर्स में नहीं करी क्योंकि शायद तब मेरे को फियर नहीं था एग्जाम्स के फेल होने का। तो कई बार आपके साथ भी आप ऐसे फेज में आ जाओगे कि आप एक एग्जाम के बाद दूसरा एग्जाम दिए जा रहे हो, दूसरे के बाद तीसरा दिए जा रहे हो और फेल हो जा रहे हो और आपको फर्क ही नहीं पड़ रहा। एटलीस्ट 2 दिन का दुख होना चाहिए अगर एग्जाम में फेल हुआ तो समझना कि आपने प्रिपरेशन करी थी सच्ची में एग्जाम की। अगर आपको दर्द नहीं हो रहा एग्जाम में फेल होने का, that means आपने प्रिपरेशन ही ना करी। तो ये ना हो कि भाई आप इतने सारे एग्जाम्स भरी जा रहे हो, बस आप एग्जाम के बाद एग्जाम ही दे जा रहे हो, प्रिपरेशन अच्छे से करी नहीं किसी एग्जाम की, तो इस स्टेज में भी ना आ जाना। और एक लास्ट और छोटी सी बात, एक चीज हो सकती है कि हाँ भाई हम सबकी पोस्टिंग गुजरात होगी अभी के लिए जो नजर आ रहा है, जो एक्सपेक्टेड है। हाँ अगर आपका गुजरात जाने का मन नहीं है तो ठीक है, अलग बात हो गई, राइट। तो दोबारा रिमाइंड करवा दूं, 2 दिन है, आराम से बैठ के सोचो और <clears throat> exam form तो एटलीस्ट जरूर फिल कर दो, चाहे अगर आपका डिसीजन नहीं बन रहा, ताकि आप 2 दिन बाद अगर डिसीजन चेंज करने का मन हुआ कि हाँ भाई मेरे को एग्जाम देना है, तो आपके पास एटलीस्ट इतनी वो पावर हो कि हाँ you have to study और not study. तो 2 दिन बचे हैं, take a voice call, bye bye, take care. अगर मेरी कोई भी हेल्प चाहिए हो you can comment me on the YouTube video या you can connect me through Telegram also, ठीक है। So that's all for today, bye bye, take care, all the best.